Hello everyone, so today we'll be discussing question number 297 of LeetCode, which is serialize and deserialize binary tree. ठीक है, तो पहला जो प्रॉब्लम है ना, ये मेरी ट्रीज Playlist का पार्ट है और काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है, है ना, इसको मज़ा आएगा करने में। देख लेते हैं इसमें हमें करना क्या है, हमसे पूछा क्या गया है, हमें रिटर्न क्या करना है, है ना। हमको एक इनपुट ट्री गिवन होगा, हमको उस इनपुट ट्री को पहले Serialize करना है, मतलब एक स्ट्रिंग फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है और वापस उस स्ट्रिंग फॉर्मेट को ओरिजिनल ट्री में कन्वर्ट करना है, है ना। ये बहुत ही अजीब सा लग रहा है सुन के, पता नहीं क्या है ये। इसको अच्छे से देखते हैं, समझते हैं कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। ये बहुत जगह यूज़ होती है ये चीज़, है ना। एक एग्जाम्पल लेते हैं डेटा ट्रांसमिशन का, ठीक है। तो तुम्हारे पास एक सेंडर होगा उसमें जो डेटा को सेंड करेगा, और एक रिसीवर होगा, ठीक है, जो डेटा को रिसीव करेगा। अब तुम्हारे पास एक ट्री है, है ना, तुम्हें इस ट्री को भेजना है अपने रिसीवर पे, तो तुम इसको एज इट इज़ भेज सकते हो क्या? ये पॉइंटर फॉर्मेट में है, एज इट इज़ तो नहीं भेज सकते, तुमको इसे एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे कन्वर्ट करोगे? तुम एक फंक्शन के थ्रू, तुम एक फंक्शन के थ्रू इसको एक स्ट्रिंग में कन्वर्ट करोगे, ठीक है। तो तुमने इस स्ट्रिंग को भेजा रिसीवर को, अब रिसीवर को मिली एक स्ट्रिंग, उसको तो चाहिए एक ट्री, तो वो क्या करेगा, इस स्ट्रिंग को उसी फंक्शन के थ्रू, है ना, फंक्शन डैश बोल देता हूं मैं, उसी फंक्शन के थ्रू एग्जैक्ट नहीं, उसका रिवर्स इंजीनियर्ड वर्जन, वो अभी समझ में आएगा कैसे, बस अभी सुनो इस बात को, है ना। इस फंक्शन डैश की हेल्प से इसको वापस ट्री में कन्वर्ट करेगा, है ना। तो तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, इसको कोड कर रहे हो और इसी स्ट्रिंग को तुम यहाँ पे डी कोड कर रहे हो, है ना, इस फंक्शन डैश की हेल्प से। तुमको ये दो फंक्शन लिखने हैं, पहले एक ट्री को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है इस फंक्शन की हेल्प से, और वापस इस स्ट्रिंग को फंक्शन डैश की हेल्प से ट्री में कन्वर्ट करना है, है ना। इसलिए मैंने यहाँ पे फंक्शन डैश लिखा है, मतलब जो फंक्शन यहाँ पे कर रहा है उसका उल्टा तुम्हें यहाँ पे करना है। ट्री को यहाँ पे स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर रहा है और यहाँ पे तुम्हें स्ट्रिंग को ट्री में कन्वर्ट करना है, है ना। तो ये बहुत जगह यूज होता है। वन ऑफ द एग्जाम्पल तो यही है कि ये सेंडर और रिसीवर वाला जो सिस्टम है। अब तुमको ये दो फंक्शन लिखने हैं, मेन एम तुम्हारा ये है, तुमको दो फंक्शन दिए होंगे, एक Serialize और एक Deserialize। उसमें तुम्हें ट्री को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है Serialize फंक्शन की हेल्प से, और स्ट्रिंग को ट्री में कन्वर्ट करना है Deserialize की हेल्प से। अब कैसे किया जाए, प्रॉब्लम डिस्क्रिप्शन में इन्होंने बोल रखा है कि जो Leetcode है ना, एक ट्री को कैसे Serialize करता है, ये उन्होंने इन्फॉर्मेशन दे रखी है। वो करता है लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल की हेल्प से, है ना। तो मान के चलो मेरे पास ये अगर ट्री गिवन है, तो ये इसको Serialize कैसे करेगा, एक तो ये इनपुट ट्री को पूरा binary tree बना देगा, है ना, पूरा का पूरा binary tree बना देगा। मतलब जैसे कि देखो यहाँ पे टू के एक भी चाइल्ड नहीं है ना, तो इन दोनों को नल असाइन कर देगा वो, है ना, और फिर लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल करेगा। तो ये कैसा हो जाएगा इसका लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल, वन टू थ्री, है ना, वन फिर टू थ्री, फिर दो बार नल आएगा, है ना, दो बार नल आएगा, और इसके बाद आएगा फोर और इसके बाद आएगा फाइव। ये है इसका लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल। ये इस तरीके से उसको Serialize करता है। अब तुमको अगर इसी स्ट्रिंग को ट्री में कन्वर्ट करना है तो तुम कैसे करोगे, है ना। लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल करना ईजी है, वो तुम किसी भी ट्री का कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है। लेकिन उस लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल से वापस ट्री बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है।
और प्रॉब्लम में उन्होंने बोल रखा है कि भाई हम तो लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल के तरीके से किसी भी ट्री को Serialize करते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि तुम भी वैसे ही करो, है ना। तुम कोई भी तरीका लगा सकते हो। ये जो फंक्शन है ना, ये वाला, ये वाला, ये तुम्हें छूट दे रखी है उन्होंने कि तुम कैसे भी इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो, कोई भी तरीका हो सकता है, बस इसको सही तरीके से करो, है ना। मतलब ट्री से स्ट्रिंग बन जाना चाहिए और उसी स्ट्रिंग से ओरिजिनल ट्री बन जाना चाहिए, ऐसा नहीं कोई टेढ़ा मेढ़ा ट्री बना के दे दिया तुमने, है ना। सही ट्री बना के देना है। अब वो फंक्शन कोई सा भी हो, मुझे पर्सनली यहाँ पे लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल उतना पसंद नहीं आया। कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, but I prefer some other representation, है ना। काफ़ी रिप्रेजेंटेशन है, मैं उसमें से कोई दूसरा चूज़ करूंगा। अब वो कौन सा चूज़ करूँ, यहाँ पे ये मुझे डिसीजन बनाना है और मुझे उसको जस्टिफाई भी करना है, ठीक है। मैं क्योंकि हटके कुछ चूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, तो मुझे उस चीज़ का जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा। तो सोचते हैं क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे। देखो तुमको याद है हमने अपनी प्लेलिस्ट में एक प्रॉब्लम कर रखा है कि construct a binary search tree from pre order traversal, है ना। हमको एक प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल गिवन है एक स्ट्रिंग के फॉर्मेट में, हमको उससे BinarySearchTrees बनाना है। तो हमको थोड़ा बहुत तो आइडिया है कि अगर हमारे पास प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल है उससे binary tree या BinarySearchTrees कैसे बनाते हैं। एग्जैक्टली वैसे नहीं, बट थोड़ा बहुत हमने प्रैक्टिस कर रखी है, तो हम क्या उसी को यूज़ करें, क्या कर सकते हैं, है ना। वहाँ पे हम BinarySearchTrees बना रहे थे, यहाँ पे हमको binary tree बनाना है। तो अगर हमारे पास प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल रहा तो क्या हम उसे binary tree बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हो, है ना। ओवरऑल एक आइडिया देखते हैं हम, लेकिन वो binary tree कुछ रूल्स फॉलो करना चाहिए। जैसे BinarySearchTrees भी कुछ रूल्स फॉलो करता है ना कि लेफ्ट हाफ में सारे छोटे एलिमेंट्स होंगे रूट से और राइट हाफ में सारे बड़े एलिमेंट्स होंगे रूट से, तब तुम प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल से बना सकते हो। तो यहाँ पे भी तुम्हारे उस binary tree को कुछ रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे, तभी तुम उस प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल से बना सकते हो। तो ठीक है, करवा देंगे रूल फॉलो, क्या दिक्कत है भाई। स्ट्रिंग में भी हमें ही कन्वर्ट करना है और उस स्ट्रिंग से ट्री भी हमें ही बनाना है, तो उस स्ट्रिंग में हम कुछ रूल्स डाल देंगे और डिकोड करते समय हम वो रूल्स फॉलो कर लेंगे जो हमने बनाए थे। समझ रहे हो? अब देखो प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल क्यों यूज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, क्या होता है इसमें कि लिखते कैसे उसको, है ना, रूट और फिर लेफ्ट और फिर राइट, है ना। तो तुमको अगर एक रिप्रेजेंटेशन गिवन है तो उसमें जो पहला एलिमेंट होगा, तो जैसे कि यहाँ पे one two three dash dash dash, है ना, five dash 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 eight, है ना, ऐसे एक रिप्रेजेंटेशन गिवन है। तो तुमको ये तो पता है कि पहला एलिमेंट तो हमेशा रूट रहेगा और उसमें जो बचे हुए एलिमेंट्स हैं, है ना, ये वाले बचे हुए एलिमेंट्स हैं, उसमें जो पहला हाफ है वो लेफ्ट सब ट्री को बिलोंग करेगा और जो दूसरा हाफ है वो राइट सब ट्री को बिलोंग करेगा स्ट्रिक्टली, है ना। अब वो कोई सा भी हाफ हो सकता है, वो तुमको लाइन बनानी है। जैसे कि यहाँ पे ये हाफ और ये हाफ, है ना, ये हाफ लेफ्ट सब ट्री को बिलोंग करेगा और ये हाफ राइट सब ट्री को बिलोंग करेगा। तो तुमको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ये काम तुम्हारा रिकर्शन कर देगा, है ना। जैसे कि हमने BinarySearchTrees में बनाया था ना कि लेफ्ट हाफ अपना रिकर्शन बना रहा था और राइट हाफ भी अपना रिकर्शन बना रहा था।
यहाँ भी तुमको सेम चीज़ करना है, और ये तभी हो पाएगा जब तुम्हारा जो ट्री है वो कुछ रूल्स फॉलो करेगा BinarySearchTrees की तरह। इससे हमारा एक लेफ्ट हाफ डिवाइड हो जाएगा और एक राइट हाफ डिवाइड हो जाएगा। तो रिकर्शन हमें हमारा लेफ्ट हाफ बना के देगा और राइट हाफ भी बना के देगा, और इसी रिकर्शन की हेल्प से हम कोड भी करेंगे, है ना, मतलब अपने ट्री को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करेंगे इसी रिकर्शन की हेल्प से, क्योंकि रूल्स दोनों में सेम होने चाहिए, तभी तुम कोड और डिकोड कर पाओगे। ठीक है, अभी तक मैंने सिर्फ एक आइडिया बताया तुमको, बहुत ही वेगली बताया। I am not expecting right now कि तुम्हें समझ में आ चुका होगा। अगर तुमको 20% भी समझ में आ चुका है ओवरऑल सोल्यूशन का, इट्स मोर देन इनफ, क्योंकि अब हम सोल्यूशन को डिटेल में देखेंगे, है ना। मुझे बस यहाँ पे प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल इंट्रोड्यूस करवाना था, इसलिए मैंने इतना कुछ समझाया है। अब जो भी मेन डिस्कशन है ना, जो रूल्स की बात हम कर रहे थे, जो प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल की बात हम कर रहे थे, उसको अब हम देखेंगे अच्छे से डिटेल में। ठीक है, ठीक है, तो समझते हैं इसको करना कैसे है, है ना। यहाँ पे हमको एक इनपुट ट्री गिवन है, 1 2 है ना, 3 4 ऐसे ऐसे गिवन है। और ये क्या किया ना मैंने, ये नल बना दिया एक, है ना, इसका एक राइट चाइल्ड एक भी नहीं है तो मैंने यहाँ पे नल लिख दिया है। उसी तरीके से यहाँ पे इसका लेफ्ट चाइल्ड नहीं है तो मैंने नल लिख दिया है। और यहाँ पे इसका लेफ्ट और राइट नहीं है तो यहाँ पे दोनों पे नल कर दिया है। अब ऐसा क्यों किया है मैंने, ठीक है, ये हम बाद में देखेंगे। अभी सबसे पहले देखते हैं, अगर मैं नल असाइन नहीं करता, है ना, ये नल, ये सारे नल अगर असाइन नहीं करता तो मेरा प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल कैसा दिखता, तो वो दिखता 1, है ना। फिर उसका क्या होगा, एक लेफ्ट हाफ होगा और एक राइट हाफ होगा। राइट हाफ तो कुछ है नहीं, तो लेफ्ट हाफ हो जाएगा 2, फिर 2 का एक लेफ्ट हाफ होगा वो होगा 3, 3 का लेफ्ट हाफ क्या है, 5, है ना, और 5 के बाद क्या आएगा फिर उसका राइट हाफ, 3 का राइट हाफ क्या है 6। ये क्या हो गया 2 का लेफ्ट हाफ, इसके बाद आएगा 2 का राइट हाफ, वो है 4, है ना। 4 का लेफ्ट हाफ क्या है, कुछ नहीं है, उसके बाद आएगा 7, है ना, राइट हाफ। तो ये हो गया 2 का राइट हाफ, और ये ओवरऑल क्या हो गया 1 का लेफ्ट हाफ, है ना। इसके बाद हम कहाँ जाएंगे, राइट हाफ पे। राइट हाफ क्या है, कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पे कुछ आएगा नहीं, तो ये हो जाएगा 1 2 3 5 6 4 7। अब मुझे क्या करना है, इसे वापस ट्री में कन्वर्ट करना है, है ना। एक सिंपल स्ट्रिंग है, मुझे बस इतना पता है कि 1 रूट है, बस इतना ही पता है, और मेरे पास कोई भी तरीका नहीं है बताने का कि 2 3 5 6 4 7 में कितना पार्ट लेफ्ट का है, कितना पार्ट राइट का है, कुछ भी नहीं है डिफ्रेंशिएट करने के लिए, क्योंकि ये BinarySearchTrees भी नहीं है, है ना, सिंपल binary tree है। तो मुझे यहाँ पे कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा ऐड तो करनी पड़ेंगी एज अ इन्फॉर्मेशन, जिससे मैं डिफ्रेंशिएट कर पाऊँ लेफ्ट हाफ और राइट हाफ में। और वो कैसे करूँ, है ना, नंबर्स को तो मैं चेंज नहीं कर सकता, सॉर्टेड ट्री तो बना नहीं सकता, ट्री का स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, तो सॉर्टेड वाली चीज़ तो कर नहीं सकता मैं, है ना। तो मैंने ये चीज़ सोचा कि हर नोड के दो चिल्ड्रन लगा देता हूँ, हर वैलिड नोड के। वैलिड नोड मतलब उस नोड की कोई वैल्यू होनी चाहिए, नल वैल्यू का कोई दो चिल्ड्रन नहीं होंगे, है ना। हर वैलिड नोड के दो चिल्ड्रन होंगे, और वो दो चिल्ड्रन मतलब कैसे, वो नल भी हो सकते हैं, या तो दोनों नल हो सकते हैं या फिर एक नल हो सकता है, लेफ्ट या राइट कोई सा भी, है ना। ये मैंने रूल बनाया। अब ये रूल क्यों बनाया, ये मैंने इसलिए बनाया क्योंकि मुझे पता चल जाए कि मुझे रुकना कहाँ है। रुकना कहाँ है कि इसका मतलब क्या, देखो अगर मेरे पास सिंगल ट्री है, है ना, 1 ये एन है और ये भी एन है, अगर मैंने इसका प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल लिखा नॉर्मल तो ये हो जाएगा 1, लेकिन अगर मैंने ये एन के साथ इसका प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल लिखा तो कैसा हो जाएगा, 1 नल और फिर नल, है ना। तो जैसे ही मुझे नल मिला मुझे रिटर्न कर जाना है। रिटर्न कर जाना मतलब देखो वन से नल तक जितने भी एलिमेंट्स हैं वो वन के लेफ्ट में होंगे और इस नल से इस नल के बीच जितने भी एलिमेंट्स हैं वो उसके राइट हाफ में होंगे, है ना। मतलब यहाँ से आएगा, ये बोलेगा देखो भाई यहाँ पे नल आ गया तो ये है तुम्हारा लेफ्ट हाफ, और जैसे ये नल आ गया तो ये बोलेगा ये तुम्हारा राइट हाफ है, है ना। ये सिंगल नोड के लिए, ये वन के लिए। ये मुझे अगर पूरा ट्री ऐसे गिवन है, है ना, तो मैं इसका प्री ट्रेवर्सल कैसे लिखूंगा, वन, नल और नल, ठीक है। ये क्या है, ये बेसिकली एक लीफ नोड है, इससे मैं लीफ नोड्स को आइडेंटिफाई कर पाऊंगा। अगर मैं लीफ नोड को आइडेंटिफाई कर पा रहा हूं तो मैं उससे लेफ्ट हाफ भी आइडेंटिफाई कर सकता हूँ, समझ रहे हो। देखो कैसे, ये एक लीफ नोड है, है ना, तो ये थ्री का लेफ्ट हाफ हो गया और ये भी एक लीफ नोड है और ये थ्री का राइट हाफ हो गया, तो थ्री का राइट हाफ हो गया और लेफ्ट हाफ हो गया, तो ये ओवरऑल ट्री एक बन चुका है, ये टू का लेफ्ट हाफ है, है ना। तो ये असाइन करने में थोड़ा इजी होगा, ये रिकर्शन को बताना इजी होगा, है ना। इसको अब हम अच्छे से ड्राई रन करेंगे जिससे तुम्हें और डिटेल में समझ में आएगा। अगर तुम्हें अभी तक नहीं समझ में आया है तो आई एम एक्सपेक्टिंग तुम्हें अभी फुली समझ में नहीं आया होगा, अब बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, है ना। बस ये ड्राई रन को देख लो, और ये तो समझ में आ ही गया होगा कि मैंने ये नल को क्यों डाला है, है ना। ये इंपॉर्टेंट है यहाँ जानना, क्योंकि मैं डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पा रहा था ना, मेरी स्ट्रिंग में ऐसा कोई फीचर ही नहीं था। वो फीचर मैंने डाला है यहाँ पे, हर नोड के, हर वैलिड नोड के दो चाइल्ड होंगे, या तो दोनों नल हो सकते हैं या सिंगल नल हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मैं प्री ट्रेवर्सल लिखता हूँ, थोड़ा लंबा होगा बट तुम भी ट्राई करो, है ना, उसको लिखने का, और मैच करो कि सही है कि नहीं। तो ये हो जाएगा वन, सबसे पहले आएगा वन, इसके बाद आएगा एक लेफ्ट हाफ और इसके बाद आएगा राइट हाफ। तो सबसे पहले हम लेफ्ट हाफ लिखते हैं, लेफ्ट हाफ लिखेंगे हम टू से, उसके बाद हम आए थ्री पे। अभी टू का लेफ्ट हाफ चल रहा है, करेंटली टू का लेफ्ट हाफ चल रहा है। अब एक नया ट्री बना है जिसमें रूट है थ्री, तो उसका लेफ्ट हाफ लिखेंगे, वो हो जाएगा फाइव। अब ये एक नया ट्री है जिसका रूट फाइव है, तो इसका लेफ्ट हाफ होगा और इसका राइट हाफ होगा, वो हो जाएगा नल, है ना, ये भी हो जाएगा नल, है ना। लेफ्ट हाफ नल है, राइट हाफ भी नल है। ये मैं इस ट्री को Serialize कर रहा हूँ, है ना। सबसे पहले Serialize करना है और फिर Deserialize करना है। Serialize करना बहुत ईजी है, हम प्रीलोड ट्रेवर्सल ही कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो ये नल हो गया और ये नल हो गया, मतलब फाइव हैंडल हो चुका है, ये हैंडल हो चुका है। अब हम आएंगे सिक्स पे, है ना। तो सिक्स के भी दो चाइल्ड होंगे, नल और ये नल। इससे हमें ये पता चल रहा है, देखो ये फाइव और सिक्स थ्री के लेफ्ट और राइट है, है ना। ये तो हमें अभी लिखते हुए समझ में आ जा रहा है, बट अभी जब हम ड्राई रन करेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा जब हम इसको Deserialize करेंगे। अभी हम इसको Serialize कर रहे हैं, ठीक है। तो थ्री फाइव सिक्स हैंडल हो चुका है, ये वाला ट्री हैंडल हो चुका है, मतलब टू का लेफ्ट हाफ हो चुका है। अब हम आएंगे टू के राइट हाफ में, जो कि है फोर से शुरू होगा, फिर आएगा नल, क्योंकि इसका जो लेफ्ट हाफ है वो है नल, हो गया लेफ्ट हाफ। अब इसका राइट हाफ आना चाहिए जो कि है सेवन, और इसका लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड, है ना, वो हो जाएगा नल और फिर नल, ठीक है, फोर का लेफ्ट चाइल्ड हो गया, फोर का राइट चाइल्ड हो गया हैंडल, है ना। तो ये four as a tree handle हो चुका है, है ना। और थ्री से लेके नल तक टू का लेफ्ट हाफ है और फोर से लेके इस नल तक टू का राइट हाफ है, और ये ओवरऑल एक वन का लेफ्ट हाफ है, है ना। अब ये वन का लेफ्ट हाफ हैंडल हो गया, अब आएगा राइट हाफ जो कि है सिंगल नल, बस, है ना। ये मैंने लिख लिया इसका प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल। अब मैंने क्या बोला था, देखो यहाँ पे वन से इस नल के बीच में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो लेफ्ट हाफ को बिलोंग करेंगे और इस नल से इस नल के बीच में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो राइट हाफ को बिलोंग करेंगे। तो देखो वन से ये नल के बीच में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो लेफ्ट हाफ को बिलोंग कर रहे हैं और इस नल से इस नल के बीच में जो भी एलिमेंट्स होंगे वो राइट हाफ को बिलोंग करेंगे। अब यहाँ पे एक भी एलिमेंट नहीं है, मतलब उसका राइट हाफ खाली है जो कि दिख रहा है हमें। अब ये चीज स्मॉल सब ट्रीज के लिए भी ट्रू होंगी, है ना। जैसे कि तुम ये हाफ देख लो, है ना, ये लेफ्ट हाफ, इसको देखते हैं, ये हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक। अब इसके लिए लेफ्ट हाफ और राइट हाफ कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे हम, इस नल से इस नल तक जितने भी एलिमेंट है वो उसके राइट में होंगे, है ना, और टू तो तुम्हारा रूट है ही, तो यहाँ से इस नल के बीच में जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो लेफ्ट हाफ को होंगे और इस नल से इस नल के बीच में जितने भी एलिमेंट होंगे वो राइट हाफ को होंगे। अब यहाँ पे तो बहुत सारे नल है ना, कौन सा नल डिसाइड करें, ये तुम्हें डिसाइड नहीं करना, ये तुम्हारा रिकर्शन डिसाइड करेगा, क्योंकि जैसे जैसे सब प्रॉब्लम छोटी होती जाएंगी ना उसके लिए डिसाइड करना ज़्यादा ईजी होता जाएगा, क्योंकि वो क्या करेगा, इस ट्री पे आएगा, यहाँ पे डिसाइड करना ईजी हो जाएगा, इस ट्री पे आएगा, यहाँ पे डिसाइड करना ईजी हो जाएगा, समझ रहे हो। देखो इस ट्री पे आते हैं, है ना, शुरुआत करते हैं वन से। अब हम प्रॉपर ड्राई रन कर रहे हैं। ड्राई रन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमने इसको Serialize तो कर लिया, अब हमें इसको Deserialize करना है। Deserialize करने के लिए क्या करना पड़ेगा, शुरुआत करेंगे हम वन से, ठीक है। हमने बोला रिकर्शन से, देखो भाई रिकर्शन मेरे पास रूट है, मैं तुमको बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ, है ना, तुम उसमें राइट हाफ बना देना और लेफ्ट हाफ बना देना। रिकर्शन बोला भाई ठीक है भेज दो स्ट्रिंग, है ना। तो एक काम करता हूँ, इसको पहले मैं मिटा लेता हूँ जिससे तुमको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो अपने पास ये अभी रूट है, है ना, हमने पहले एलिमेंट को रूट बना दिया और रिकर्शन को भेज दिया बची हुई स्ट्रिंग, ठीक है। तो रिकर्शन ने बोला चलो बनाते हैं इसको। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगा लेफ्ट हाफ, है ना, क्योंकि सबसे पहले आता है लेफ्ट हाफ, उसके बाद आता है राइट हाफ। तो रिकर्शन ने बोला ठीक है, लेफ्ट हाफ का रूट क्या होगा, ये। अब ये क्या है, वन के लेफ्ट हाफ का रूट टू। अब ये भी एक ट्री है ना, तो ये भी रिकर्शन को बोलेगा कि भाई मुझे लेफ्ट हाफ बना के दो और राइट हाफ बना के दो, मैं तुम्हें बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ। बची हुई स्ट्रिंग क्या है, ये, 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 है ना। तो रिकर्शन बोला ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, सबसे पहले हम टू का लेफ्ट हाफ बनाएंगे अभी, ठीक है। टू का लेफ्ट हाफ कैसे बनेगा, यहां से, ये, ये भी एक ट्री है, तो सबसे पहले ये एक रूट बनेगा, टू के लेफ्ट हाफ का रूट। तो ये भी रिकर्शन को बोलेगा कि भाई मैं तुमको बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ, तुम उसमें से मेरा लेफ्ट हाफ और राइट हाफ बना दो। तुम क्या भेजोगे रिकर्शन को, ये वाली स्ट्रिंग, ये यहाँ से लेके यहाँ तक। तो रिकर्शन बोलेगा ठीक है। अब थ्री का लेफ्ट हाफ बनेगा और उसका रूट क्या होगा, फाइव, ये फाइव। तो ये भी बोलेगा रिकर्शन को कि भाई देखो मैं तुम्हें बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ, तो मुझे उसमें मेरा लेफ्ट हाफ और राइट हाफ निकाल के दे दो। तो रिकर्शन बोलेगा ठीक है। अब वो आएगा यहाँ पे, ठीक है, तुमने उसको ये वाली स्ट्रिंग भेजी है इस नल से इस नल के बीच में। अब आ गया उसका रूट नल, है ना, जो फाइव का लेफ्ट हाफ है उसका जो रूट है वो नल है, उसके आगे तुम जा नहीं सकते अब, क्योंकि नल के आगे कहाँ ही जाओगे, कोई ट्री थोड़ी बनना चाहिए वहां से। तो तुमको क्या करेगा रिकर्शन, बोलेगा देखो भाई तुम्हारा लेफ्ट हाफ तो यही है नल, तो ठीक है बोला फाइव ने चलो तुमने लेफ्ट हाफ तो बना के दे दिया है, अब राइट हाफ भी बना के दे दो, मैं तुमको बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ, है ना। बची हुई स्ट्रिंग क्या है, ये ये यहाँ से लेके एंड तक, क्योंकि इसी में लाई करने वाला है तुम्हारा राइट हाफ, इस डायरेक्शन में तो लाई नहीं करेगा, इसके आगे ही लाई करेगा। तो रिकर्शन बोला ठीक है, तो यहाँ से बनना चाहिए उसका रूट, राइट हाफ का रूट, फाइव के राइट हाफ का रूट जो कि है यहाँ पे नल। तो वो बोलेगा देखो भाई तुम्हारा जो रूट है राइट हाफ का वो भी नल है, तो ये हो जाएगा इसका राइट हाफ, उसने नल रिटर्न कर दिया। तो फाइव ने बोला ठीक है भाई मेरे पास लेफ्ट हाफ आ चुका है, राइट हाफ आ चुका है, अब मैं एक as a whole tree three को रिटर्न कर सकता हूँ, एक लेफ्ट हाफ बन के, थ्री का लेफ्ट हाफ बन के, है ना। ये पूरा थ्री का लेफ्ट हाफ बना हुआ है और ये एज इट इज रिटर्न हो जाएगा थ्री को एज अ लेफ्ट हाफ। ये देखो ये थ्री का लेफ्ट हाफ है ना ये। अब थ्री ने बोला देखो भाई मुझे मेरा लेफ्ट हाफ तो मिल चुका है, मुझे मेरा राइट हाफ चाहिए, मैं तुम्हें बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ रिकर्शन, मुझे मेरा राइट हाफ बना के दो। बची हुई स्ट्रिंग कौन सी होनी चाहिए अभी, ये यहाँ से लेके एंड तक, क्योंकि अभी तक बस यहाँ तक प्रोसेस हुई है ना, इसके आगे प्रोसेस कहाँ हुई, तो इसी के आगे थ्री का राइट हाफ एग्जिस्ट करता है, जहां से उसका लेफ्ट हाफ खत्म होता है उसके बाद उसका राइट हाफ शुरू होगा, है ना। ये बोला था ना मैं, ये नल, इस नल के बाद थ्री का राइट हाफ शुरू होगा। तो स्मॉलर सब प्रॉब्लम में वो चीज़ हैंडल हो जाएगी, इतने सारे नल है वो डिफ्रेंशिएट कर लेगा स्मॉलर सब प्रॉब्लम, तुम्हें इसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एट द एंड तुम्हारी जो लीफ नोड है ना वो ऐसे दिखेंगे, फाइव नल नल, है ना, six null null, seven null null, तो ये उनको एज अ लीफ नोड बना के भेज देगा रिकर्शन तुम्हें, तुम्हें उस चीज़ की टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं, है ना। तो अब इसको जल्दी से करते हैं ड्राई रन। उसी तरीके से सिक्स का लेफ्ट हाफ और राइट हाफ रिकर्शन रिटर्न करके देगा, ये एज अ लेफ्ट हाफ आएगा और ये एज अ राइट हाफ आएगा। अब ये पूरा ट्री कंप्लीट हो चुका है, तो ये एज इट इज थ्री को राइट हाफ बन के आ जाएगा, है ना, थ्री का राइट हाफ बन के आ जाएगा, थ्री का लेफ्ट हाफ तो है ही, थ्री का राइट हाफ भी आ जाएगा। अब थ्री का लेफ्ट हाफ भी हो चुका है, राइट हाफ भी हो चुका है, मतलब थ्री का पूरा का पूरा ट्री कंप्लीट हो चुका है। तो वो कहाँ से कहाँ तक है, देखो यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा as it is as a left half two को रिटर्न होगा, है ना, as a left half two को रिटर्न होगा। अब टू बोलेगा रिकर्शन से, देखो भाई मेरा लेफ्ट हाफ तो हो चुका है, मैं तुम्हें बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ, मुझे मेरा राइट हाफ बना के दे दो। रिकर्शन बोलेगा ठीक है भेजो, कौन सी स्ट्रिंग भेज रहे हो तुम, कौन सी स्ट्रिंग भेजोगे यहाँ पे, ये इस ये वाली स्ट्रिंग भेजोगे, है ना, क्योंकि अभी तक तो यहीं तक प्रोसेस हुई है, इसके बाद ही है टू का राइट हाफ, है ना। देखो ये यहाँ से शुरू हो रहा है, ये नल से शुरू होगा इसका राइट हाफ और इस नल पे खत्म होगा। अगेन तुम्हें इस नल की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कौन सा नल है ये, ये तुम्हारा रिकर्शन हैंडल कर लेगा।
तुम्हें बस बेस कंडीशन सही रखनी है उसकी, है ना। उस हिसाब से तुम्हारा राइट हाफ क्या हो जाएगा, ये, है ना। इसको खुद से ड्राई रन करना आप, जो चीज़ हमने अभी यहाँ पे करी वही चीज़ तुम्हें इस हाफ के लिए करना है। ये एज अ पूरा राइट हाफ टू को रिटर्न होगा, है ना। ये देखो, ये पूरा राइट हाफ, इसको मैं और अच्छे से हाईलाइट कर देता हूँ, ये वाला हाफ, ये as a right half two को रिटर्न होगा, ठीक है। लेफ्ट हाफ हो चुका है, राइट हाफ हो चुका है, अब two as a tree complete हो चुका है, है ना। उसका लेफ्ट हाफ है, तुम्हारा राइट हाफ है। अब वो वन के पास जाएगा एज अ पूरा लेफ्ट हाफ बन के, है ना। वन का लेफ्ट हाफ क्या है, ये ये वाला ट्री जिसका रूट टू है। अब तुम्हारे पास टू कंप्लीट है तो वो as a left half return हो जाएगा, और उसके बाद जाएगा लास्ट कॉल नल पे, इस नल पे, ये फाइनल नल है, ठीक है। तो इसको कोड करते हैं, पहले हम Serialize करेंगे फिर Deserialize करेंगे। बहुत इजीली समझ में आ जाएगा कोड अगर तुमको अभी तक समझ में आया है तो, और अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा देखो, है ना, और ड्राई रन करने का ट्राई करो साथ में, तो बहुत ईजिली समझ में आएगा। तुमको ये भी समझ में आएगा कि मैंने हर नोड को नल क्यों दे रखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये कोई नहीं बताता है, सीधा नल असाइन कर देते हैं लोग। भाई क्यों असाइन कर रहे हो, कैसे असाइन कर रहे हो, ये तो पता होना चाहिए ना। कैसे हम रिकर्शन को बताएंगे कि लेफ्ट हाफ कौन सा है, राइट हाफ कौन सा है, ये बताने के लिए हम नल असाइन कर रहे हैं, है ना। ठीक है, तो I hope समझ में आया होगा। इसको जल्दी से कोड करते हैं और कोड में बहुत अच्छे समझ में आएगा फंक्शन। ठीक है, तो इसको कोड करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हम Serialize फंक्शन, है ना, प्री ट्रेवर्सल के लिए। तो लिख लेते हैं, बेस कंडीशन लिखेंगे सबसे पहले। अगर तुम्हारा सॉरी बेस कंडीशन इफ अगर तुम्हारा जो रूट है वो नल है, अगर नल है तो क्या कर दो, रिटर्न नल, है ना। मैंने क्या बोला था यहाँ पे, एज अ स्ट्रिंग रिटर्न करना है, है ना, और एक कॉमा एंड में ऐड कर दूंगा। मैंने क्या बोला था कि जैसे ही तुम्हें अगर नल मिल जाता है तो तुम्हें स्ट्रिंग में ऐड करना है, तुम्हें बताना है कि यहाँ पे नल है। मैंने वहाँ पे स्मॉल एन यू एल एल लिखा था, तुम कुछ भी लिख सकते हो, लेकिन तुमको बताना है कि यहाँ पे नल आ चुका है, है ना। हैश ऐड कर दो, कोई स्पेशल कैरेक्टर ऐड कर दो, कुछ भी ऐड कर सकते हो। और कॉमा इसलिए ऐड किया है जिससे तुम डिफ्रेंशिएट कर पाओ नंबर्स और स्ट्रिंग्स के बीच में, है ना। One comma two comma three comma four, फिर null comma null comma six comma five comma null, ऐसे करके। इसलिए मैं यहाँ पे एक कॉमा ऐड कर रहा हूँ। ठीक है, ये हो गई तुम्हारी बेस कंडीशन। और तुम्हारा रिकर्सिव रिलेशन और टास्क क्या हो जाएगा, रिटर्न कर दो। क्या करोगे रिटर्न, एक स्ट्रिंग रिटर्न कर दो, है ना, प्री ट्रेवर्सल वाली। वो क्या होगी, to string root of val, ठीक है, प्लस कॉमा। तो तुमने क्या किया, रूट आएगा ना सबसे पहले स्ट्रिंग में, तो तुमने उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया, फिर कॉमा ऐड किया, फिर तुमने लेफ्ट हाफ जनरेट किया। कैसे करोगे, रिकर्शन की हेल्प से, Serialize रूट ऑफ लेफ्ट, है ना, और plus serialize root of right, है ना, ये तुम्हारा लेफ्ट हाफ जनरेट कर देगा और ये तुम्हारा राइट हाफ जनरेट करके देगा। तुमको बस इन सबको ऐड करना है, है ना। ये ऐड करने वाले काम हो गए तुम्हारे टास्क, और ये क्या है तुम्हारा रिकर्सिव रिलेशन, लेफ्ट पे कॉल मारना है और राइट पे कॉल मारना है, ठीक है। यहाँ से तुम्हारी स्ट्रिंग जनरेट हो जाएगी प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल वाली। अब तुमको यहाँ से इसके बाद क्या करना है, इसी स्ट्रिंग को ट्री में कन्वर्ट करना है। ये थोड़ा डिफिकल्ट टास्क है, है ना। ये वाला ट्रेवर्सल तो ईजी है, अब तुमको इसको डिकोड करना है, है ना। तुमने कोड तो कर लिया है, तो कैसे किया जाए। तुमको क्या चाहिए, तुमको सबसे पहले वन चाहिए, फिर टू चाहिए, फिर नल चाहिए, फिर थ्री चाहिए। एंड ये जो सारी वैल्यूज है ना, ये कॉमा सेपरेटेड है और तुमको एक एक करके चाहिए। तो c++ में एक बहुत अच्छी चीज़ है स्ट्रिंग स्ट्रीम करके। वो क्या करता है, तुमको अलाउ करता है एक एक करके स्ट्रिंग से एलिमेंट उठाने की, है ना। तो तुम क्या करो, तुम्हें जो स्ट्रिंग मिली है तुम उसकी एक स्ट्रीम बना लो और एक एक करके तुम उससे एलिमेंट्स उठा सकते हो कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज को, है ना। वन को उठा सकते हो, टू को उठा सकते हो, क्यों? क्योंकि ये कॉमा सेपरेटेड है। नल को उठा सकते हो, क्यों? क्योंकि ये कॉमा सेपरेटेड है, है ना। तो तुम इसको कैसे करोगे, देखो यहाँ पे, है ना, एक स्ट्रिंग स्ट्रीम बनाओ, स्ट्रिंग स्ट्रीम एस एस, है ना, इसको मैंने एस एस बोल दिया ऑफ डेटा, ठीक है। अब एक हेल्पर फंक्शन ले लो, है ना, रिटर्न हेल्पर फंक्शन के लिए क्या बोलूँ मैं, इसको डिकोड बोल देता हूँ, है ना, डिकोड ऑफ एस एस, ठीक है। तुम इस स्ट्रीम को भेज रहे हो, ठीक है, है ना, और यहाँ पे लिख लो ये फंक्शन को, तो ये हो जाएगा, क्या रिटर्न करेगा ये, ट्री नोड रिटर्न करेगा, नाम क्या है इसका, डिकोड, और क्या ले रहा है इनपुट, स्ट्रिंग स्ट्रीम के फॉर्म में ले रहा है ना, तो ये हो जाएगा स्ट्रिंग स्ट्रीम। इसकी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा इसको कैसे यूज़ करते हैं, बहुत जगह यूज़ होता है, स्पेशली इस टाइप की चीज़ें interviews में बहुत काम आती हैं, ऐसे स्ट्रीम बना देना, उसको यूज़ करना। फॉर लूप की तरह समझ सकते हो तुम, जैसे फॉर लूप तुमको एक एक करके अलाउ करता है ना इंडेक्स के बेसिस पे, एलिमेंट्स को देता है ना एरेज के, वैसे ही तुम इसे समझ सकते हो, है ना, इस स्ट्रिंग स्ट्रीम को। तो ये हो जाएगा एस एस, और शुरुआत करते हैं हम अपना डिकोड करने की, है ना। सबसे पहले क्या चाहिए हमको, कॉमा सेपरेटेड वैल्यू, सबसे पहली वैल्यू, तो उसको हम लेंगे गेट लाइन की हेल्प से। स्ट्रिंग सी यू आर आर बोल देता हूँ उसको, और गेट लाइन मैं बताता हूँ ये क्या करेगा। अब ये ना प्लेन इम्प्लीमेंटेशन का गेम है, अगर तुमको ये सब एस टी एल आते हैं तो इट्स वेल एंड गुड, नहीं आते हैं तो गूगल करके पढ़ सकते हो, चैट जी पी टी से पढ़ सकते हो, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, है ना। हम एक एक करके एलिमेंट्स को उठा रहे हैं बस, और कुछ नहीं कर रहे हैं, और स्ट्रिंग को छोटा कर रहे हैं, है ना। तो ये हो जाएगा एस एस, ये सी यू आर आर, और डेलीमीटर क्या है हमारा यहाँ पे, कॉमा। ये क्या करेगा, तुम्हारी स्ट्रिंग में से कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज को एक एक उठा के करंट पे असाइन करता जाएगा, है ना, और तुम्हारी स्ट्रिंग को छोटा करता जाएगा। तो जैसे कि तुम्हारी स्ट्रिंग ये है, है ना, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं एक सैम्पल में वन कॉमा One comma two comma three comma null comma null comma four comma five comma null, है ना। मान के चलो ऐसी स्ट्रिंग है, सैंपल स्ट्रिंग है, अभी से कुछ ट्री नहीं बना रहा हूँ मैं, बस समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो क्या करेगा ना, ये वन को उठाएगा क्योंकि ये कॉमा सेपरेटेड है, स्ट्रिंग को छोटी कर देगा। बची हुई स्ट्रिंग क्या है अब, टू थ्री से लेके नल तक, है ना। अब तुम्हारे पास वन है, इसको क्या करो, रूट बनाओ, जैसा कि मैंने बोला था। रूट बनाने से पहले तुम बेस कंडीशन लिख दो यहाँ पे, है ना। बेस कंडीशन क्या थी, if C U R R is equal to null, अगर ये नल के बराबर है, है ना, अगर ये नल स्ट्रिंग है तो तुम क्या कर दो, रिटर्न कर दो। रिटर्न क्या करोगे, नल पॉइंटर। भाई मैंने ड्राई रन में क्या समझाया था तुमको, देखा था ना, जैसे फाइव के बाजू में नल आ रहा था तो मैं उसको रिटर्न करा दे रहा था। मतलब जैसे कि यहाँ पे देखो, ये थ्री के बाजू में नल है तो ये रिटर्न हो जाएगा, ऐसा थ्री का लेफ्ट हाफ बन के, है ना। जैसे ही नल दिख रहा था तो मैं रिटर्न कर दे रहा था। बेस कंडीशन क्या होता है, स्मॉलेस्ट वैलिड इनपुट। अगर तुम्हारे पास स्ट्रिंग में ही सिंपल नल है, पहले ही नल है, तो तुम रिटर्न क्या करोगे, नल ही रिटर्न करोगे ना। यही सिंपल सी बेस कंडीशन है और कुछ है नहीं इसमें। तुम्हारी बेस कंडीशन हो गई, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी। इसके बाद तो तुम्हारा काम रिकर्शन कर देगा इजीली, ठीक है। तो तुम्हारे पास अभी वन है, तुमने इसका क्या करोगे, रूट बनाओगे। तो एक ट्री नोड ले लो और उसका रूट बना दो, ट्री नोड, और ये हो जाएगा root is equal to new of tree node. क्या हो जाना चाहिए, एस टी ओ आई, है ना, स्ट्रिंग टू इंटीजर। मैं इस स्ट्रिंग को, क्योंकि ये स्ट्रिंग के फॉर्मेट में मुझे इसे इंटीजर में कन्वर्ट करना है, तो ये हो जाएगा सी यू आर आर, है ना। अब मेरा रूट हो गया रेडी, और मेरे पास स्ट्रिंग क्या है अब, ऐसी है, ऐसी दिख रही है मेरी स्ट्रिंग, है ना, वन जा चुका है। अब बची हुई स्ट्रिंग को मैं भेजता हूँ रिकर्शन को, बोलूँगा भाई मेरा लेफ्ट हाफ बना, है ना। तो रिकर्शन बोलेगा बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो जाएगा root of left, left is equal to decode, है ना। डिकोड ये हो गया, और क्या भेजना है मुझे इसमें, एस एस, है ना। स्ट्रिंग ऑलरेडी कट हो चुकी है, तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये क्या कर देगा, तुम्हारा लेफ्ट हाफ बना देगा, और अब बची हुई स्ट्रिंग से तुम्हें राइट हाफ बनाना है, है ना। मान के चलो तुम्हारा लेफ्ट हाफ बन गया और तुम्हारी स्ट्रिंग इतनी बची, है ना। अब तुम्हारी स्ट्रिंग ऐसी दिख रही है, क्योंकि तुम इसे बाय रेफरेंस पास कर रहे हो, तो ये ओवरऑल चेंज ग्लोबली चेंज होती जा रही है। अब तुम्हारी स्ट्रिंग ऐसी दिख रही है, तुम्हारा लेफ्ट हाफ हैंडल हो चुका है, तुम्हारा रूट हैंडल हो चुका है, अब बस तुम्हें राइट को हैंडल करना है, है ना। तो तुम बोलो भाई रिकर्शन को देखो भाई मेरा राइट हाफ जनरेट कर दो, मैं तुमको बची हुई स्ट्रिंग भेज रहा हूँ। तो रिकर्शन बोला ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कर दूंगा, और इसने कर दिया। और तुम्हारे पास लेफ्ट हाफ रेडी है, राइट हाफ रेडी है, उसको रिटर्न कर दो, है ना। और इसको रन करके देखते हैं, चल गया, बहुत ही बढ़िया, है ना। ये तुमने इसको कोड किया, ये तुमने इसको डिकोड किया, ठीक है। इसको सबमिट करते हैं, ठीक है, तो आई होप समझ में आया होगा। इसको मैंने प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल से किया है, बट इसको बीएफएस से भी कर सकते हैं, है ना, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अभी वीडियो बहुत लंबी हो जाती है इसलिए मैंने इसमें सिर्फ प्री ऑर्डर ट्रेवर्सल ही बताया है, बट अगर तुमको बीएफएस से भी जानना है तो लेट मी नो, मैं उसकी अलग से वीडियो बना दूंगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।